ये, ये तो सबको मालूम था कि इंदिरा गांधी बाबर के दर्शन करने गई थी, बाबर की कब्र पे अपने, और वहां पे जाके वो तो नटवर सिंह ने अपनी किताब में भी लिखा है कि इंदिरा गांधी विशेष आग्रह करके वहां गई, वहां पूछताछ करके बाबर की कब्र जाना है। वहां जब गई तो उन्होंने आंखें बंद की और उसके बाद नटवर सिंह के वहीं साथ में थे, तो उसने कहा इंदिरा गांधी ने कि आज मेरा अपने इतिहास से साक्षात्कार हो गया, हमारे अपने इतिहास से। अब उसको उसकी कई तरह से व्याख्या की जाती है कि कौन सा परिवार का इतिहास था, क्योंकि बाबर जो है भारत का इतिहास नहीं है वो। लेकिन मनीष जी, आज ये rahul gandhi के अफगानिस्तान में बाबर के दर्शन करने गया था, ये बहुत कम लोग जानते थे, बहुत कम लोग जानते थे। आज क्योंकि ये हेमंत विश्व शर्मा ने उसको ट्वीट कर दिया और बाकायदे फोटो के साथ ट्वीट किया है, तो वो बहुत महत्वपूर्ण हो गया और उसको कांग्रेसी नकार भी नहीं पा रहे, उसको नकार भी नहीं पा रहे। और उसी के साथ ये भी पता चला कि उन्नीस सौ उनसठ में जब नेहरू गया था अफगानिस्तान, तो वो भी बाबर के दर्शन करने गया था, बाबर की कब्र के दर्शन करने गया था। यानी जो इस देश को लूटने आया था, एक लुटेरा डकैत, उस बाबर की कब्र का इतना मोह,
अड़सठ में इंदिरा भी, अड़सठ में इंदिरा भी सर।
हमने वही मैंने कहा इंदिरा, इंदिरा गांधी का तो नटवर सिंह ने अपनी किताब में ही लिखा, उन्होंने तो पूरा किस्सा ही लिखा कि कैसे हम लोग बाबर की कब्र पे गए, तो कोई प्रोग्राम में नहीं था, वहां पहुंच के इंदिरा गांधी ने विशेष आग्रह किया कि हमको जरा वहां तक ले चलो, तो फिर उन्होंने लोकल गाइड दिया था इंदिरा गांधी के समय में।
हम्म, हम्म।
तो ने-, नेहरू, इंदिरा और अभी rahul gandhi, तो ये, ये तीन पीढ़ियां बाबर की कब्र के दर्शन करने क्यों गई, ये जरा यहाँ बताएं कि यहाँ कितने बार गए ये लोग, यहाँ कितने ऐतिहासिक मॉन्यूमेंट जिसको बात करें, यहाँ तीन बार इन्होंने दौरा किया हो। और इसमें मनीष जी सबसे महत्वपूर्ण बात है कि दो हज़ार पाँच, जरा मैं बता रहा हूँ, ये आज हेमंत विश्व शर्मा ने दर्शक ये समझ लें कि किस संदर्भ में उसको ट्वीट किया कि इनको राम से द्रोह है, इनको राम में, अ, राम मंदिर में जाने में इनको दुनिया भर के इनके सवाल हैं, दुनिया भर की इनकी आपत्तियां हैं, कहीं आरएसएस, कहीं विश्व हिंदू परिषद, कहीं भाजपा, कहीं राजनीति, ये दुनिया भर की बातें कर रहे हैं। लेकिन बाबर के जिस, जिसने बेरहमी से लूटा इस देश को, वो मतलब कायदे डकैत था, एक डकैत, मैं तो उसको डकैत वंशी कहते ही हूँ कि वो डकैत यहाँ जब आया था, जो लूट के चला गया, पता नहीं कितने लोगों, हजारों लोगों को उसने मौत के घाट उतारा, हजारों महिलाओं का उसने ब-, बलात्कार किया उसके, उसके सेनाओं ने, और कन्वर्जन का तो खैर वो एक पूरा हम देख ही रहे हो, पाप उसका आज भी हम भोग रहे हैं उसको। और ऐसे पापी के दर्शन करने तीन तीन बार, तीन पीढ़ियां, नेहरू, इंदिरा और rahul। और rahul gandhi का जाना तो मनीष जी बहुत महत्वपूर्ण है। नेहरू और इंदिरा गांधी तो शांति काल में गए थे, तब अफगानिस्तान कोई ऐसा बवाल नहीं था।
rahul gandhi 2005 में जिस समय आतंक पूरी दुनिया में सर्वाधिक अगर आतंकवाद कहीं चल रहा था तो पाकिस्तान अफगानिस्तान में चल रहा था। ने, सोनिया, मैंने जो मनीष जी फोटो डाली है उसमें मनमोहन सिंह भी साथ में खड़ा है, तो मनमोहन सिंह का कोई दौरा था उसमें नटवर सिंह भी थे और ये साथ में गया था, ये गया दर्शन करने वहां बाबर की कब्र के। तो इतने आतंकवाद से ग्रस्त, इतने खौफनाक स्थितियों वाले, खौफनाक हालात वाले अफगानिस्तान में ये rahul gandhi को ऐसी कौन सी बड़ी बेचैनी थी कि ये वहां दर्शन करने गया था कब्र के। ये यहाँ ये फोटो बनी जी, ये भी आई है कि कैसे ये लोग वहां पहुंचे थे बाबर की कब्र पे। तो संभवतः मनमोहन सिंह का दौरा रहा होगा तो ये भी साथ चला गया। तो जो इतनी विकट परिस्थितियों में, इतनी विपरीत परिस्थितियों में बाबर की कब्र के दर्शन करने का मोह नहीं छोड़ सका, वो समझ लीजिए कि इनकी बाबर भक्ति का कारण क्या है, राम से इनके द्रोह का कारण क्या है। वो उस बाबर ने भी राम का मंदिर तोड़ा था, उस बाबर ने भी राम का मंदिर तोड़ा था जिसके कब्र पे ये लोग जाके अपना माथा टेक रहे थे। तो ये ये आज हेमंत विश्व शर्मा को धन्यवाद देना चाहिए कि उन्होंने इसको एक इस इनके इस काली सच्चाई को, बाबर भक्ति को, गांधी गांधी नेहरू परिवार की बाबर भक्ति को उन्होंने उजागर किया। लेकिन मनीष जी इससे जुड़ा एक और सवाल है जरा, मेरा सवाल ये तो हेमंत विश्व शर्मा ने उजागर कर दिया, दुनिया जान गई कि मैं बता रहा हूं कि बाबर से इनका विशेष प्रेम है ने, नेहरू और गा, गांधी परिवार का। मनीष जी मैंने बताया कि नेहरू इंदिरा सब गए और इसी इलाहाबाद में rahul gandhi के बाबा की मजार है, उसी इलाहाबाद के अंदर, कोई बहुत नहीं, इलाहाबाद से 20-25 किलोमीटर जहां ये rahul gandhi आज तक वहां नहीं गया, ये rahul gandhi आज तक वहां नहीं गया। फिरोज गांधी मर गए, उसके बाद इंदिरा गांधी कभी फिरोज गांधी की मजार पे नहीं गई। नेहरू तो खैर सवाल ही, नेहरू की वजह से तो समझिए तरह से उसकी जानी गई फ्रस्ट्रेशन में। तो ये अपने बाप के बाप की कब अपने समझिए अपने सीधा सीधा दादा था वो, कोई लगा लपेट या रिश्तेदारी का नहीं, अपने दादा की कब्र पे ये आदमी कभी नहीं गया और बाबर की मजार के दर्शन करने, बाबर की कब्र कब्र के दर्शन करने ये अफगानिस्तान चला गया। तो बड़ा गहरा रिश्ता है बाबर से इनका, और इसीलिए आज ये राम मंदिर के नाम पे इनको आग लगी जा रही है। हम लोग उस पर कार्यक्रम कर चुके हैं कि कैसे हिंदू द्रोही इनका चरित्र है, तो वो उस हिंदू द्रोही चरित्र का कारण ये है। ये आज हेमंत विश्व शर्मा ने भी जो इनकी फोटो ट्वीट किया है, जो सच उजागर किया है, तो राम मंदिर के संदर्भ में ही किया है कि ये बाबर भक्त, इनसे आप क्यों उम्मीद करते हैं कि ये राम भक्त होंगे। और मनीष जी थोड़ा इनको और बेपर्दा करता हूँ और इनको बेनकाब करता हूँ। जो ये बता, उसमें मैंने देखा कुछ खैराती आए थे आज congress के, अब तो डायरेक्ट प्रवक्ता नहीं आते हैं तो वो खैराती हैं, वो आ जाते हैं राजनीतिक विश्लेषक बन के। वो बताना क्या नहीं, वो एक हिंदुस्तान में एक राजनीतिक ऊसर नया पैदा हुआ है दस बार दस साल के अंदर, जिसका नाम है कम्युनिस्ट, वहां कुछ पैदा नहीं होता, वो ऊसर बंजर जमीन है जैसे, तो राजनीति की ऊसर बंजर जमीन, उस पर कैक्टस पैदा हुआ, श्रीवास्तव करके आता, वो भी उछलता कूदता है। तो वो बताने लगा कि नहीं तो हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट है, इसके ये ये देखने आदमी जा सकता है, इसमें क्या इसमें कौन सी परेशानी है। अरे हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट तीन पीढ़ियां लगातार वही जा रही है, वो तो उग्रवाद आतंकवाद के दौर में चला गया बाबर की कब्र के दर्शन करने, लेकिन मैं माने लेता हूं मनीष जी। लेकिन इस नेहरू को नहीं मालूम था, या इंदिरा गांधी को नहीं मालूम था, या rahul gandhi को नहीं मालूम था, या उनके साथ जो सरदार जी गए थे प्रधानमंत्री उनको नहीं मालूम था कि वहां पे केवल बाबर की ही कब्र नहीं है मनीष जी अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान में इस देश के महानायक महायोद्धा पृथ्वीराज चौहान की भी कब्र है, क्योंकि उनकी हत्या करने के बाद मोहम्मद गौरी ने अपमानित करने के लिए हिंदू धर्म के तहत उनके उनका दाह संस्कार नहीं किया था, उसने उनका वो मुस्लिम पद्धति से उनको गाड़ दिया था जमीन में। तो वो पृथ्वीराज चौहान की मजार आज भी है वहां पर उस अफगानिस्तान में। और कितनी अपमानजनक स्थिति में है मनीष जी कि जिस मोहम्मद गौरी का मकबरा बना है वहां पर अफगानिस्तान में, उसी मकबरे के बाहर दरवाजे पे वो कजा, का, मजार बनाई गई है पृथ्वीराज चौहान की, जहां पे जो नमाज पढ़ने जाते हैं जिहादी, वो वहां पे जूता चप्पल उतारते हैं। मैंने फोटो डाली है मनीष जी, जरा दिखा दिए, खबर के साथ फोटो डाली है कि वो, वो अभी बिल्कुल सबसे बिल्कुल नया अभी ट्वीट किया, जरा दिखा दीजिएगा मनीष जी कि इनको बा, बा, बाबर के लिए उन्नीस सौ उनसठ से लेकर अभी तक इनकी छाती फट रही है, ये दौड़ दौड़ वहां बाबर की कब्र के दर्शन करने जाते हैं। लेकिन ये गांधी परिवार का कोई आदमी कभी नहीं गया अफगानिस्तान कि पृथ्वीराज चौहान की समाधि पे भी जाके मत्था टेके, जो इस देश के महानायक, इस देश के इतिहास के महानायक और महायोद्धा थे। जरा दिखा दीजिए मनीष जी कितनी दयनीय दशा में वो कबा मजार है। ये
ओहो हो, हे भगवान।
ये जो बाहर आप मिट्टी का ढेर देख रहे हैं, उसने पक्का भी नहीं कराया। ये दरवाजा है अंदर जाने का वो मोहम्मद गौरी के मकबरे में, और उससे पहले बाहर देखिए जूते चप्पल रखे हुए हैं पास में। मतलब अपमानित करने के लिए तो पृथ्वीराज चौहान आज भी अपमानित हो रहे हैं जिहादियों के यहाँ तो। लेकिन ये ये दर्शन करने बाबर के यहाँ, बाबर के उसमें तो गए, लेकिन ये ये वहां जाते, ये जरा विरोध जताते कि ये ये क्या हो रहा है हमारे यहाँ के महानायक के साथ। और मैंने इसीलिए खबर के साथ लगाया, दर्शक इसको पढ़ लेंगे। मनीष जी नीचे वाला जो पोर्शन है जरा दिखा दीजिए, लाल रंग से मैंने उसको अंडरलाइन कर दिया है, वो वो सबसे महत्वपूर्ण है। मैं वैसे तो मैं पढ़े देता हूँ कि इसमें लिखा क्या है। ये लास्ट का जो है, द कि इसके बाहर मनीष जी बाकायदे पत्थर लगा हुआ है। इसके बाकायदे इस मकबरे के बाहर जहाँ कबर है बनाई है उसने पृथ्वीराज चौहान की, वहाँ पे उसने बाकायदे पत्थर लगा है। The inscription on the tomb reads, here lies the Kafir king of Delhi. Even today Afghans went with went their anger on Prithviraj grave by stabbing on it through a rope and then pay accolade to their defeated king Gauri. ये आज भी वहाँ पे जो इसके जिहादी इसके जाते हैं मकबरे पे गौरी के, वो इस कोड़े बरसाते हैं उस कबर पे। समझिए कितने जाहिल झपट टाइप के लोग हैं ये कि कब पृथ्वीराज चौहान को हजार साल हो गए, लेकिन ये, ये इनके मन में इतना जहर भरा है कि उस उस का जो मिट्टी का ढेर आप देख रहे हैं, बड़ा मतलब मुँह से कहते हुए कष्ट होता है कि वो पृथ्वीराज चौहान की कबर है। एक हिंदू हिंदू नायक नहीं, हमारे इतिहास का महायोद्धा, महानायक, और उसको अंतिम संस्कार नहीं नसीब हुआ। और संभवतः पृथ्वीराज चौहान की आत्मा आज भी भटकती है, क्योंकि हमारे अब हिंदू विधि विधान से अंतिम संस्कार किया जाता है। तो उस उसके कवर बना दी उसकी, और वहाँ पे आज भी कोड़े बरसाते। अब पता नहीं क्या स्थिति है, लेकिन ये, ये आठ दस साल पहले तक की ये स्थिति थी कि ये जबकि ये खबर छपी थी बाकायदे फोटो के साथ। तो ये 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 गांधी परिवार, जरा इससे rahul gandhi को गिरेबान पकड़ के साथ भी पूछा जाना चाहिए, वो तो मर गए नेहरू और इंदिरा, कि तुमको बाबर भक्ति इतनी सवार थी कि तुम वहाँ तो उन्नीस सौ उनसठ से 2005 तक दौरा करके जाते रहे, लेकिन तुमको कभी पृथ्वीराज चौहान याद क्यों नहीं आए? क्योंकि बाबर, क्या बाबर के वंशज हो? सीधे सीधे खुलकर पूछना पूछा जाना चाहिए इनसे, क्योंकि अपने वंश से ही इतना लगाव हो सकता है मनीष जी कि एक हत्यारा डकैत जो इतिहास में बर्बरता की जिसने सारी सीमाएँ पार कर दी हो, और जो एक डकैत के रूप में जिसका चरित्र चित्रण हो, जिसका पूरा इतिहास डकैती, लूट मार, बलात्कार का हो, उसके दर्शन करने में पूरा परिवार गया तीन बार, लेकिन पृथ्वीराज चौहान की मजार पर एक बार भी नहीं गया। क्यों? ये सत्तर साल ये, अब तो वहाँ का तालिबान अब तो छोड़ दीजिए, तो लफंगों के हाथ में वो देश है, लेकिन जिस समय तालिब अफगानिस्तान से बड़े अच्छे संबंध थे और वहाँ भी शांति थी, ये नेहरू इंदिरा ने कभी बात क्यों नहीं की पृथ्वी पृथ्वीराज चौहान के बारे में कि इस आदमी को इस तरह से अपमानित मत करो, वो तो जो करना था गौरी करके चला गया, कभी नहीं इन्होंने बात की, कोई जिक्र नहीं किया। तो इनके मन में इतनी घृणा हिंदुस्तान के प्रति, ये जवाहरलाल नेहरू से बात कर रहा हूँ, इन माँ बेटे की छोड़ दीजिए, चाहे वो जवाहरलाल नेहरू हो, चाहे इंदिरा गांधी हो, और या फिर ये माँ बेटे हो, इनके मन में हिंदुओं के प्रति, भारत के प्रति, भारतीयों के प्रति, भारतीयता के प्रति, भारतीय इतिहास के प्रति कितनी घृणा भरी है, ये अफगानिस्तान के इस प्रकरण से समझ में आता है। ये बाबर की कब्र में मत्था टेकने जाते हैं, लेकिन पृथ्वीराज चौहान की तरफ देखते भी नहीं, उसका जिक्र तक नहीं करते।
इससे तो बढ़िया वो आदमी वो शेर सिंह जो भाग भूख के गया था, जो अब पता नहीं अभी जेल में है कहाँ, वो जाके बाब पृथ्वीराज चौहान के यहाँ से समाधि से मिट्टी खोद के लाया था।
नहीं, नहीं, बाहर है।
वो इनसे एक हज़ार गुना बेहतर है, इनसे एक हज़ार गुना बेहतर है। तो ये, ये मतलब मनीष जी क्या क्या कहूँ सर और किस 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 आदमी के कब्र के बाहर वो आदमी वो महानायक अपमानित हो रहा है आज भी, जिसको उसने तीन बार कुत्ता बना के रखा। और पृथ्वीराज चौहान ने एक गलती की थी और वो आज भी सबक लोगों को लेना चाहिए। पृथ्वीराज चौहान अगर आज जो हो रहा है ये अपनी गलती की सजा भोग रहे हैं मनीष जी, और किसी चीज़ की नहीं। जब उस तीन बार उसको पकड़ के कुत्ते की तरह अपने दरबार में लाए थे, दया नहीं दिखानी चाहिए थी। उस मोहम्मद गौरी की गर्दन पहली बार में ही काट देनी चाहिए थी, जो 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 ना काट के पृथ्वीराज चौहान ने गलती की। आज पृथ्वीराज चौहान स्वयं और इस देश का इतिहास अपमानित हो रहा है पिछले एक हज़ार साल से, और ये कांग्रेसी उसका तमाशा देखने अफ़गानिस्तान जाते हैं लेकिन उसका ज़िक्र नहीं करते। और ये इसीलिए समझिए कि पृथ्वीराज चौहान से इतनी घृणा और बाबर से इतना प्रेम, उसी का परिणाम है कि अयोध्या में राम मंदिर से इनके तन बदन में आग लगी हुई है। ये सब कुछ मिटा के भी राम विरोध से बाज नहीं आ रहे। ये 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 सब कुछ दांव लगा देंगे, लेकिन ये भगवान राम का सम्मान नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, क्योंकि इनका कनेक्शन बाबर से है। मैं इतने उदाहरण के साथ बता रहा हूं कि अपने बाप के बाप की मजार पे नहीं गया, हिंदुस्तान में रहते हुए कम से कम सौ बार गया होगा इलाहाबाद, ये उनकी कब्र पे नहीं गया, पृथ्वीराज चौहान के समाधि पे नहीं गया, लेकिन ये बाबर की कब्र पे गया। तो सोच लीजिए इनका एक कनेक्शन है, बाबर कनेक्शन, और वही बाबर कनेक्शन राम मंदिर के विरोध में अपना रंग दिखा रहा है। आज भी वो बाबर जो आया था आज से पांच छह सौ साल पहले, वो जहर आज भी हिंदुस्तान में मौजूद है congress के रूप में।